Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं पांच ऐसे फूलों वाले पौधे बताने जा रही हूं जिन्हें आप महीनों पानी नहीं देंगे तो भी ये जिंदा बने रहेंगे। ये पांचों पौधे भयंकर से भयंकर गर्मी में भी फूल देते हैं। अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा धूप आती है, नेट का इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो ये पांच पौधे आप अपने घर में लगा सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा फूलों से भरे रहते हैं। जितनी ज़्यादा गर्मी होती है उतने ज़्यादा इसमें फूल आते हैं। इन्हें आप किसी भी मौसम में सीड्स और कटिंग दोनों से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। हाँ दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया करे तो उसे लाइक ज़रूर किया करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। और क्या आपके पास ये पांचों पौधे हैं जिनमें फूल आपको बराबर देखने को मिलते हैं, तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स, पहला पौधा है अडेनियम। अडेनियम को फ्रेंड्स डेजर्ट रोज़ के नाम से भी जाना जाता है। जैसा कि इसका नाम है डेजर्ट रोज़, ये रेतीली स्थान का पौधा होता है। तो आप इसे जितनी ज़्यादा धूप देंगे और जितना कम पानी देंगे उतनी ही ज़्यादा ये फ्लावरिंग करेगा और ज़्यादा दिनों तक ये जिंदा बना रहेगा। अगर आप इसमें रेगुलर वाटरिंग करने लगेंगे तो ये पौधा सड़ने लगता है और गलने लगता है। इस पौधे को पानी ज़्यादा नहीं पसंद होता है। जितनी ज़्यादा आप फुल सनलाइट में इसे रखेंगे उतने आपको इसमें फूल देखने को मिलेंगे। इस पौधे से ज़्यादा फूल लेने के लिए डीएपी का इस्तेमाल ज़रूर करें, कम पानी डालें और फुल सनलाइट में रखें। दूसरे नंबर का प्लांट है इफोर्बिया मिली। कैक्टस वैरायटी का ये पौधा बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होता है। इसमें दो से तीन कलर आपको नर्सरी में देखने को मिल जाएंगे। इस पौधे में एक बार फूल आ जाते हैं तो लगभग चार से पाँच महीने तक इसमें बराबर फूल बने रहते हैं। इस पौधे को कभी भी खाद वगैरह देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, सिर्फ आप पानी दीजिए, वो भी महीने में एक बार। इसे आप इजीली कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, लेकिन कटिंग लगाते समय बहुत ध्यान रखिएगा क्योंकि इसमें बहुत नुकीले कांटे होते हैं। इसकी कटिंग आप फरवरी से लेकर जुलाई तक कभी भी लगा सकते हैं, बहुत ही इजीली ग्रो हो जाता है। तीसरे नंबर का प्लांट है बॉगनविलिया। ये पौधा जंगली पौधा होता है। इसे भी बहुत ज़्यादा धूप में रखेंगे, कम पानी देंगे तो उतने ही ज़्यादा आपको इसमें फूल देखने को मिलेंगे। अगर फ्रेंड्स आप इसमें महीनों पानी नहीं देते हैं तो भी ये पौधा हमेशा जिंदा बना रहता है। इस पौधे को भी ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं होती है। अगर आप इसमें भरमार पानी देते हैं, रेगुलर वाटरिंग करते हैं तो इसमें आपको पत्तियां ही पत्तियां दिखाई देंगी, फूलों की संख्या आपको कम दिखाई देगी। अगर आपको इस पौधे से फूल ज़्यादा लेने हैं तो आपको इसमें पानी कम डालना है, लिक्विड खाद का यूज़ करना है। इसमें फ्रेंड्स नर्सरी में आपको बहुत सारे कलर देखने को मिल जाएंगे, लेकिन मैंने तो ये कटिंग रोड साइड से लेकर ही लगाई थी।
आप इसकी कटिंग फरवरी से लेकर बारिश के मौसम तक कभी भी लगा सकते हैं। इसकी आपको डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी नर्सरी में मिल जाएगी, लेकिन ये पौधा थोड़ा महँगा मिलता है। तो अगर आपको कहीं पर इसकी कटिंग दिख जाती है तो उसकी पतली सी कटिंग लें। जितनी बड़ी पेंसिल होती है उतनी बड़ी आपको कटिंग लेनी है। रूट हार्मोन का इस्तेमाल करना है और कोकोपीट में लगा देना है। कटिंग को अगर आप टच नहीं करते हैं तो इसका पौधा बहुत ही जल्दी तैयार हो जाता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये हार्डी प्लांट है, इसमें आप महीनों पानी नहीं देंगे, जितना कम पानी देंगे उतनी ज़्यादा इसकी लाइफ पाएंगे। अगला पौधा है कनेर का। ये पौधा भी फ्रेंड्स आपको रोड साइड लगा हुआ मिल जाएगा। इसमें भी बहुत ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं होती है। इसमें तो आपको बहुत सारे कलर भी देखने को मिल जाएंगे। इसकी कटिंग भी मैंने पार्क से लेकर लगाई थी। इसे आप कटिंग और सीड्स दोनों से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसकी कटिंग लगाने में तो रूट हार्मोन्स की आवश्यकता भी नहीं होती है। धूप में इसमें बहुत ज़्यादा फूल आते हैं। जितनी ज़्यादा धूप होती है उतनी ही ज़्यादा इसमें कलियां निखर कर आती हैं। मैं इसमें कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं देती हूँ, सिर्फ नौ दस दिन में एक बार पानी दे देती हूँ। ये पौधा फरवरी मार्च से खिलना शुरू होता है और लास्ट दिसंबर तक ऐसे ही खिलता रहता है। इसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी भी देखने को मिल जाएगी। सिंगल पेटल और डबल पेटल दोनों ही तरह के फूल इसके बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। ये सभी ऐसे पौधे हैं, अगर इनमें आप ज़्यादा पानी देते हैं तो फूलों की मात्रा आपको कम देखने को मिलेगी। अगला पौधा है पोर्चुलाका। इस पौधे को कटिंग और सीड्स दोनों से ग्रो किया जाता है। बहुत सारे कलर आपको नर्सरी में मिल जाएंगे। बहुत ज़्यादा महंगा पौधा नहीं मिलता है। छोटी सी कटिंग से आप इसे ग्रो कर सकते हैं। इसमें आपको सिंगल पेटल, डबल पेटल बहुत वैरायटी देखने को मिलेगी। इस पौधे को भी धूप बहुत ज़्यादा पसंद होती है। ज़्यादा पानी देने से ये पौधा सड़ने लगता है और आप इसे बहुत छोटी सी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इसकी टोपियारी वगैरह भी बना सकते हैं। पहली बारिश के बाद आपको इसमें फूल देखने को मिलेंगे। इसमें फूल आपको मार्च के लास्ट से इसमें फूल आने लगते हैं और बराबर ही खिलते रहते हैं। इसका फूल सुबह नौ बजे से खिलकर शाम को चार बजे तक बराबर बना रहता है। इसी तरह पर्सलेन भी होता है। मेरे पास तो पोर्चुलाका की लगभग 10 से 11 वैरायटी है। आपके पास कौन-कौन से कलर हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स आप देख रहे हैं कितनी ज़्यादा इसमें फूल अभी से आ रहे हैं। जब बारिश हो जाएगी तो इसमें और भी ज़्यादा फूल देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो आपको रोज़ रोज़ मिलते रहेंगे। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.